हेलो दोस्तों, मैं रामव्यास यादव आप सभी का अपना यूट्यूब चैनल ITI GUIDELINE में सभी विद्यार्थियों को स्वागत है। दोस्तों आज से आज मैं फिर आप आप लोग के लिए एमसीक्यू क्वेश्चन प्रोवाइड करवा रहा हूं, जो कि ट्रेड फिटर मैकेनिकल ट्रेड से थ्योरी का एमसीक्यू क्वेश्चन प्रोवाइड करवा रहा हूं, जो कि सभी एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट मस्ट क्वेश्चन है। जितने भी TECHNICAL EXAM हैं, SAIL वेल हैं, DRDO हैं, ऑर्डिनेंस फैक्ट्री हैं, जितने भी हमारे TECHNICAL EXAM हैं, UPRVUNL JE का, जितना भी RRB JE का, जितने भी TECHNICAL EXAM है, सभी के लिए बहुत ही मोस्ट इंपोर्टेंट क्लास मैं लेता हूं और ले रहा हूं आप लोग के लिए। तो आइए मेरे साथ बने रहिएगा, कहीं मत जाइए, वीडियो को बिना स्किप किए शुरू से अंत तक देखिए, जिससे कि आपको पूरा पूरा भरपूर लाभ मिल सके। दोस्तों अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे कि सारा नोटिफिकेशन आपको मिल सके और आप उसका लाभ ले सके। दोस्तों अपने दोस्तों के साथ जितना ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे कि आपको दोस्तों को भी लाभ मिल सके। दोस्तों तो आइए देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन क्या बोलता है। आज का पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, आज का पहला क्वेश्चन है, डेप्थ माइक्रोमीटर का लीस्ट काउंट निम्न में से कितना होता है? ऑप्शन आपका सामने है, zero point zero one M M, zero point zero two five M M, zero point zero zero one M M, zero point zero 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 one M M. क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर हमारा होगा option number A, depth micrometer का लीस्ट काउंट जो होता है zero point zero one M M होता है। Option number A correct answer, right answer दोस्तों। चलिए इसी साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से किस माइक्रोमीटर का प्रयोग करके किसी ब्लाइंड होल स्टॉल स्टॉ स्लॉट स्टेप आदि की गहराई माप या चेक कर सकते हैं। क्वेश्चन को आप ठीक से एक बार पढ़ लीजिए कि निम्न में से किस माइक्रोमीटर का प्रयोग करके किसी ब्लाइंड होल स्लॉट स्टेप आदि की गहराई माप या चेक कर सकते हैं। ऑप्शन आपका सामने है, outside micrometer, inside micrometer, depth micrometer, screw thread micrometer. क्या राइट आंसर होगा? राइट आंसर हमारा होगा depth micrometer. Option number C correct answer, right answer दोस्तों क्वेश्चन को और ऑप्शन को बढ़िया तरीके से पढ़िएगा, समझिएगा, तभी आप आंसर दीजिएगा। बहुत लाजवाब क्वेश्चन है, बहुत वीवीआई क्वेश्चन है, सब क्वेश्चन आप याद कीजिएगा। पर डे आप लोग के लिए मैं वीडियो ला रहा हूँ, जिससे कि आपका कोई भी TECHNICAL EXAM छूट ना पाए, हर TECHNICAL EXAM में आपका सफलता हासिल हो दोस्तों। तो आइए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे।
अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से किस सिद्धांत पर डेप्थ माइक्रोमीटर को बनाया जाता है? ऑप्शन आपका सामने है, स्क्रू थ्रेड की लीड पर, पिच के सिद्धांत पे, स्क्रू थ्रेड की लीड और पिच के सिद्धांत पे, इनमें से कोई नहीं। क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर हमारा होगा ऑप्शन नंबर सी। निम्न में से किस सिद्धांत पर डेप्थ माइक्रोमीटर को बनाया जाता है? तो स्क्रू थ्रेड के लीड और पिच के सिद्धांत पर। Option number C correct answer right answer दोस्तों। चलिए इसी साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। दोस्तों वीडियो देखने के बाद अगर अच्छा लगेगा, बढ़िया क्वेश्चन रहेगा तो लाइक जरूर कीजिएगा, कमेंट जरूर कीजिएगा, हमें सजेशन आप जरूर दीजिएगा, इसलिए कि आपका एक लाइक हमारा मोटिवेशन को बढ़ाता है, जिससे कि और मैं आपके लिए बेहतर कर सकूँ दोस्तों। चलिए क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है <clears throat> कि निम्न में से किस माप तक की सूक्ष्मता को माइक्रोमीटर द्वारा मापा जाता है? ऑप्शन आपका सामने है वो zero point one M M, one M M, zero point zero zero one M M, zero point zero one M M. क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर हमारा होगा option number D, option number D correct answer right answer दोस्तों, zero point zero one M M. निम्न में से किस माप तक सूक्ष्मता को माइक्रोमीटर द्वारा मापा जाता है? तो zero point zero one M M तक। Option number D correct answer right answer. चलिए इसी साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि बाहरी मापों को मापने के लिए किस माइक्रोमीटर का प्रयोग करते हैं या किया जाता है? ऑप्शन आपका सामने है, inside micrometer, depth micrometer, outside micrometer, vernier depth micrometer. क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर होगा हमारा option number C, outside micrometer. बाहरी मापों को मापने के लिए किस माइक्रोमीटर का प्रयोग किया जाता है? तो आउटसाइड माइक्रोमीटर का प्रयोग किया जाता है। Option number C correct answer right answer. चलिए इसी साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि किसी माइक्रोमीटर की प्रारंभिक रीडिंग क्या कहलाता है? ऑप्शन आपका सामने है, इकाई रीडिंग, प्राथमिक रीडिंग, जीरो रीडिंग, इनमें से कोई नहीं। क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर हमारा होगा ऑप्शन नंबर सी, किसी माइक्रोमीटर की प्रारंभिक रीडिंग को कहते हैं zero reading. Option number C correct answer right answer दोस्तों। चलिए इसी साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है किस माइक्रोमीटर का प्रयोग अंदरूनी मापों को मापने के लिए किया जाता है? ऑप्शन आपका सामने है, outside micrometer, inside micrometer, screw thread micrometer, vernier height gauge. क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर हमारा होगा inside micrometer. Option number B correct answer right answer. किस माइक्रोमीटर का प्रयोग अंदरूनी मापों को मापने के लिए किया जाता है? तो इनसाइड माइक्रोमीटर का अंदरूनी मापों के लिए प्रयोग में लाया जाता है। Option number B correct answer right answer. चलिए इसी साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सी सावधानी इनसाइड माइक्रोमीटर का प्रयोग करते समय बरतनी चाहिए? ऑप्शन आपका सामने है, रीडिंग लेने से पहले माइक्रोमीटर की शून्य त्रुटि चेक करना चाहिए, माइक्रोमीटर की कटिंग टूल्स के साथ मिलाकर नहीं रखना चाहिए, माइक्रोमीटर का प्रयोग कभी भी घूमते हुए जॉब पर नहीं करना चाहिए, उपयुक्त सभी। क्या राइट आंसर दोस्तों? तो याद रखिएगा कि इसका सावधानी है कि माइक्रोमीटर का प्रयोग करते समय ये तीनों जो ऑप्शन हमारा है वन टू थ्री यानी ए बी सी, तीनों में से किसी का प्रयोग नहीं करना चाहिए। माइक्रोमीटर का हमारा रीडिंग लेने से पहले माइक्रोमीटर की शून्य त्रुटि चेक कर लेना चाहिए, माइक्रोमीटर की कटिंग टूल्स के साथ मिलाकर नहीं रखना चाहिए, माइक्रोमीटर का प्रयोग कभी भी घूमते हुए जॉब के साथ नहीं करना चाहिए। तीनों हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर है, इसलिए ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट आंसर है। सभी, ये सभी जो है सावधानी बरतनी चाहिए। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि मीट्रिक बर्नियर आउटसाइड माइक्रोमीटर का लिस्ट काउंट क्या होता है? ऑप्शन आपका सामने है zero point zero one M M, zero point zero zero one M M, zero point zero one zero M M, ten M M, one M M. क्या राइट आंसर दोस्तों? मीट्रिक बर्नियर आउटसाइड माइक्रोमीटर का लिस्ट काउंट कितना होता है? तो option number A zero point zero zero one M M, option number A याद रखिएगा। इसमें थोड़ा ज़्यादा बच्चे कंफ्यूज होते हैं, इसलिए इसको जरूर ध्यान से याद कीजिएगा। एम एम वाला में मीट्रिक बर्नियर आउटसाइड माइक्रोमीटर का लिस्ट काउंट क्या होता है? तो zero point zero zero one M M, याद रख लीजिए, ठीक है। चलिए इसी साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से बर्नियर डेप्थ गेज का लिस्ट काउंट है कितना? Zero point two M M, two M M, zero point zero two M M, zero point zero zero two M M. क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर हमारा होगा ऑप्शन नंबर सी। निम्न में से बर्नियर डेप्थ गेज का लिस्ट काउंट कितना होता है? तो zero point zero two M M होता है। Option number C correct answer right answer दोस्तों। चलिए इसी साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से वर्नियर हाइट गेज का प्रकार है, कौन सा प्रकार है? ऑप्शन आपका सामने है, fixed vernier height gauge, adjustable vernier height gauge, उपयुक्त दोनों, उपयुक्त में से कोई नहीं। क्या राइट आंसर दोस्तों? राइट आंसर हमारा होगा ऑप्शन नंबर सी, उपयुक्त दोनों। Option number C correct answer right answer. इसलिए कि फिक्स्ड बर्नियर हाइट गेज भी होता है और एडजस्टेबल बर्नियर हाइट गेज दोनों होता है, इसलिए हमारा ये दोनों हमारा करेक्ट आंसर है, राइट आंसर। और ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ कि उपयुक्त दोनों, इसलिए ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से किस उपकरण का प्रयोग गहराई की मापों को सूक्ष्मतमा में मापने के लिए किया जाता है?
ऑप्शन आपका सामने है depth micrometer, vernier bevel protractor, inside micrometer, vernier depth gauge. क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर हमारा होगा ऑप्शन नंबर ए। निम्न में से किस उपकरण का प्रयोग गहराई की मापों को सूक्ष्मता मापने के लिए किया जाता है? तो ऑप्शन नंबर ए क्या है? Depth micrometer. Correct answer right answer दोस्तों क्या है? डेप्थ माइक्रोमीटर से हम लोग अंदरूनी मापों को मापते हैं, सूक्ष्मता उसका। <clears throat> चलिए इसी साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि किसी कोण को एक डिग्री से अधिक सूक्ष्मता से मापने व चेक करने के लिए किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है? ऑप्शन आपका सामने है वर्नियर बेवल प्रोटेक्टर, साधारण bevel protractor, vernier depth gauge, inside micrometer. क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर होगा हमारा vernier bevel protractor, option number A correct answer right answer दोस्तों। किसी कोण को एक डिग्री से अधिक सूक्ष्मता मापने व चेक करने के लिए किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है? तो वर्नियर बेवल प्रोटेक्टर का प्रयोग किया जाता है। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से किस उपकरण का प्रयोग गियर के दांतों की मापों की सूक्ष्मता से चेक करने के लिए किया जाता है? ऑप्शन आपका सामने है vernier depth gauge, gear tooth vernier calipers, vernier bevel gauge, इनमें से कोई नहीं। क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर हमारा होगा option number B, gear tooth vernier calipers. निम्न में से निम्न में किस उपकरण का प्रयोग गियर के दांतों के मापों की सूक्ष्मता को चेक करने के लिए किया जाता है? तो ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर है। क्या ऑप्शन नंबर बी में है? Gear tooth vernier calipers, option number B correct answer right answer. दोस्तों वीडियो देखने के बाद लाइक जरूर कीजिएगा, आपका एक लाइक हमारा मोटिवेशन को बढ़ाता है, जिससे कि मैं और आपके लिए बेहतर कर सकूं। और अगला क्वेश्चन है आपका स्क्रीन पे, डिजिट आउटसाइड माइक्रोमीटर तथा कॉम्बी माइक्रोमीटर का लिस्ट काउंट होता है कितना? क्वेश्चन क्या है कि डिजिट आउटसाइड माइक्रोमीटर तथा कॉम्बी माइक्रोमीटर के लिस्ट काउंट कितना होता है? ऑप्शन नंबर डी, जिन जिन ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों कितना है? Zero point zero zero one M M, zero point zero zero one M M हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर है, याद रखिएगा। चलिए इसी साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से किसके द्वारा वर्नियर हाइट गेज का साइज निर्दिष्ट किया जाता है? ऑप्शन आपका सामने है बीम की चौड़ाई, बीम की ऊंचाई, हाइट गेज का भार, स्क्राइबर का साइज। क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर हमारा होगा ऑप्शन नंबर बी, बीम की ऊंचाई। निम्न में से किसके द्वारा वर्नियर हाइट गेज का साइज निर्दिष्ट किया जाता है? तो बीम की ऊंचाई से। ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे।
अगला क्वेश्चन है कि मेजरिंग टेप का रेंज होता है कितना? मेजरिंग टेप का रेंज हमारा कितना होता है? सौ मीटर, एक हज़ार मीटर, अनंत, इनमें से कोई नहीं। क्या राइट आंसर होगा? राइट आंसर हमारा होगा मेजरिंग टेप का रेंज जो हमारा होता है अनंत होता है। आप जितना ले सकते हैं उसका कोई मेजरमेंट नहीं है। Option number C correct answer right answer दोस्तों। चलिए इसी साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि बर्नियर हाइट गेज के द्वारा मार्किंग करते समय कार्य को क्या करना चाहिए? ऑप्शन आपका सामने है, एंगल प्लेट के द्वारा आश्रय देना चाहिए, किसी अन्य वर्क पीस द्वारा आश्रय देना चाहिए, एक हाथ द्वारा पकड़ना चाहिए, बिना आश्रय दिया पकड़ना चाहिए। <clears throat> क्या राइट आंसर होगा? राइट आंसर हमारा होगा option number A. Option number A हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। बर्नियर हाइट गेज द्वारा मार्किंग करते समय कार्य को क्या करना चाहिए? एंगल प्लेट के द्वारा आश्रय देना चाहिए। Option number A correct answer right answer. चलिए इसी साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है दोस्तों कि बर्नियर बेवेल प्रोटेक्टर पाँच मिनट लिस्ट काउंट प्राप्त करने के लिए मेन स्केल के तेईस डिग्री को कितने बराबर भागों में विभाजित किया जाता है? इसमें थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। पाँच मिनट जो है ये हमारा जो है मीट्रिक सिस्टम में अगर रहता है तो हमारा अगर ऊपर एक डैश रहता है तो ये हमारा जो क्या होता है मिनट होता है, याद रखिएगा। अगर ब्रिटिश सिस्टम में रहेगा यही तो हमारा क्या हो जाएगा डिग्री। अगर एक ऊपर दागी दिया हुआ है ब्रिटिश सिस्टम में तो डिग्री हो जाएगा, और अगर डबल दिया हुआ है ऊपर में तो हमारा इंच हो जाएगा, याद रखिएगा इसको। और अगर मीट्रिक सिस्टम में अगर ऊपर में एक दिया हुआ रहता है तो क्या होता है हमारा मिनट होता है, याद रखिएगा। और अगर डबल वही दिया हुआ रहेगा तो सेकंड होता है, याद रखिएगा हमेशा। थ्योरी क्लास आप अगर पढ़े होंगे तो इसका नॉलेज आपको जरूर होगा। तो आइए क्वेश्चन को देखते हैं, ध्यान देते हैं क्वेश्चन और ऑप्शन पे कि बर्नियर बेवेल प्रोटेक्टर में पाँच मिनट की लिस्ट काउंट प्राप्त करने के लिए मेन स्केल के तेईस डिग्री को कितने बराबर भागों में विभाजित किया जा सकता है? ऑप्शन आपका सामने है, बर्नियर स्केल पर बारह बराबर भागों में, बर्नियर स्केल पर बाईस बराबर भागों में, बर्नियर स्केल पर चौबीस बराबर भागों में, बर्नियर स्केल पर पच्चीस बराबर भागों में। क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर हमारा होगा option number A correct answer right answer. Vernier scale पर बारह बराबर भागों में जो है विभाजित करते हैं। इसको निकालिएगा तो आराम से आपसे निकल जाएगा, <clears throat> वन बाई टेन भाग करके आराम से इससे निकल जाएगा।
तो चलिए इसी साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि शुद्धता अधिक होती है किसमें? मैग्नीफाइंग कैलिपर में, डिजिटल कैलिपर में, डायल कैलिपर में, इनमें से कोई नहीं। क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? क्वेश्चन को और ऑप्शन को टेक्निकल में बहुत बढ़िया तरीके से पढ़िएगा, समझिएगा, तभी आप आंसर दीजिएगा। शुद्धता अधिक होती है मैग्नीफाइंग कैलिपर में, डिजिटल कैलिपर में, डायल कैलिपर में, इनमें से कोई नहीं। क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर हमारा होगा option number B correct answer, right answer दोस्तों। क्या है? Option number B correct answer, right answer. Digital caliper में option number B correct answer, right answer. शुद्धता अधिक होती है किसमें? डिजिटल कैलिपर में। चलिए आज का इतना ही क्लास था, फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट वीडियो लेकर के। दोस्तों इसके बाद जितने भी क्वेश्चन होते हैं सभी क्वेश्चन कराकर मैं आप लोग के लिए फिर से मैं लाइव क्लास लेकर आऊँगा, जिससे कि आपको पूरा क्वेश्चन रिवाइज हो रहेगा और रिवाइज होने के बाद पढ़िएगा तो लाइव क्लास में आपको मज़ा आएगा क्लास करने में। इसलिए आप मेरे साथ बने रहें। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे कि सारा नोटिफिकेशन आपको मिल सके और आप उसका ले सकें। चलिए आज का इतना ही, थैंक्स, बाय। फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट वीडियो लेकर के। आप कमेंट जरूर कीजिएगा कैसा भी क्वेश्चन था। चलिए बाय बाय, थैंक यू, जय हिंद, जय भारत दोस्तों।